नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूल के तेरह लाख स्टूडेंट बिना स्वेटर जूता के जा रहे स्कूल। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले तेरह लाख से अधिक बच्चों को 22 नवंबर तक पोशाक, स्वेटर और जूता मोजा के पैसे नहीं मिले हैं। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने अगस्त में ही जिलों को इसके लिए राशि उपलब्ध करा दी थी। साथ ही बच्चों का बैंक खाता खुलवा कर राशि उपलब्ध कराने का निर्देश भी दिया था। विभाग ने जिलों को 15 नवंबर तक बच्चों को पोशाक की उपलब्धता सुनिश्चित कराने को कहा था, लेकिन पैसे नहीं मिलने से बच्चे इस कड़ाके की ठंड में भी बिना स्वेटर और जूते के ही स्कूल जाने को विवश है। जानकारी के मुताबिक राज्य में कुल अड़तीस लाख उनतीस हज़ार छिहत्तर बच्चों को पोशाक दिया जाना है। इनमें से अब तक चौबीस लाख उनचास हज़ार नौ सौ अस्सी बच्चों को ही पोशाक की राशि मिली है। वहीं तेरह लाख उनासी हज़ार छियानवे बच्चे आज भी ठंड में बिना स्वेटर व जूते मोजे के ही स्कूल जा रहे हैं। पहली से पाँचवीं तक के बच्चों को दो सेट पोशाक, एक स्वेटर व जूता मोजा के लिए छः सौ रुपये दिए जाते हैं। वहीं छठी से आठवीं तक के बच्चे को पोशाक के लिए चार सौ रुपये, स्वेटर के लिए दो सौ व जूता मोजा के लिए एक सौ साठ रुपये दिए जाते हैं। Ranchi के बाद पूरे Jharkhand में होगा मतांतरण के खिलाफ आंदोलन। Ranchi में आदिवासी रैली के बाद जनजातीय सुरक्षा मंच पूरे Jharkhand में मतांतरण के खिलाफ आंदोलन की तैयारी में जुटा है। प्रत्येक जिले में आदिवासियों को मतांतरण को लेकर एकजुट किया जाएगा। वहीं Ranchi में राज्य भर के आदिवासियों का महाजुटान होगा। केंद्र सरकार से कानून बनाकर धर्म परिवर्तन कर चुके आदिवासियों को जनजाति सूची से बाहर कराने का दबाव भी बनाया जाएगा। बता दें, जनजाति सुरक्षा मंच केंद्रीय टोली सदस्य मेघा उरांव ने कहा है कि एक साजिश के तहत पूरे Jharkhand में आदिवासियों की परंपरा व रीति रिवाज को समाप्त करने का खेल चल रहा है। पहले इस खेल में सिर्फ चर्च शामिल था, अब मस्जिद से भी मतांतरण के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। पेंशनर खुद ही अपने मोबाइल से बना सकेंगे लाइफ सर्टिफिकेट। भारतीय स्टेट बैंक की मुख्य शाखा में रविवार को सेंट्रल और स्टेट पेंशनर को फेस रिकॉग्निशन की सुविधा की विधिवत शुरुआत की गई। चेहरे के सत्यापन द्वारा डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जारी करने के लिए केंद्र सरकार ने नई पहल की है। इसके लिए एंड्रॉयड मोबाइल के जरिए गूगल प्ले स्टोर से Aadhaar face ID app application download face recognition service का विकल्प दिया गया है। इसका इस्तेमाल कर पेंशनर खुद से लाइफ सर्टिफिकेट की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। यह प्रक्रिया बेहद ही आसान है। इसके लिए भारत सरकार द्वारा राष्ट्रव्यापी जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। स्टेट बैंक में इस सुविधा का लाभ उठाने हेतु बड़ी संख्या में पेंशनर मौजूद रहे। कार्यक्रम में केंद्र के सचिव राजेंद्र कुमार दत्ता, विशाल कुमार मौजूद थे।
cm Hemant का राहुल गांधी को फुल सपोर्ट, जेएमएम नेता शामिल होंगे भारत जोड़ो यात्रा में। इंदौर में राहुल गांधी के जत्थे के साथ Jharkhand के 50 नेता भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगे और दो दिनों तक वहां की गतिविधियों में हिस्सा लेंगे। इसको लेकर सोमवार को इंदौर के लिए कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर और विधायक दल के नेता आलमगीर आलम के साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के मंत्री मिथिलेश ठाकुर Ranchi एयरपोर्ट से रवाना हुए हैं। बता दें, गठबंधन धर्म का पालन करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता अब भारत जोड़ो यात्रा में हिस्सा लेंगे। मध्य प्रदेश के इंदौर में राज्य कैबिनेट की मंत्री मिथिलेश ठाकुर प्रदेश के कांग्रेस नेताओं के साथ यात्रा का हिस्सा बनेंगे। कैबिनेट की अगली बैठक नगर निकाय चुनाव के लिए अहम। जनजातीय परामर्शदात्री परिषद की बैठक में एकल पदों पर रोस्टर व्यवस्था से आरक्षण प्रणाली का विरोध किए जाने के कारण पूरे प्रदेश में निकाय चुनाव ठप हो गया है। अब अगले साल ही निकाय चुनाव होने की संभावना दिख रही है। इसी क्रम में गुरुवार को निर्धारित कैबिनेट की बैठक अहम होगी। कैबिनेट की बैठक में नियमों और कानून में संशोधन के लिए प्रस्ताव पर चर्चा होने की उम्मीद है। इसके लिए महाअधिवक्ता का परामर्श भी मंगाए जाने की बात विधायकों सहित टीएसी के सदस्यों ने कही थी। नगर विकास विभाग इस मामले में अगला प्रस्ताव तैयार करेगा। Jharkhand जेडीयू के अध्यक्ष बने खीरू महतो। राज्यसभा सांसद खीरू महतो एक बार फिर जदयू के प्रदेश अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। रविवार को उनका निर्वाचन निर्विरोध हुआ है। प्रदेश जदयू कार्यालय में राज्य परिषद के सदस्यों एवं नवनिर्वाचित जिला अध्यक्षों की बैठक के बाद उनके निर्वाचन पर मुहर लगी। राज्य निर्वाचन पदाधिकारी अनिल सिंह ने उन्हें निर्वाचन प्रमाण पत्र सौंपकर विधिवत अध्यक्ष चुने जाने की घोषणा की। बता दें, नवनिर्वाचित प्रदेश अध्यक्ष खीरू महतो ने सभी का आभार प्रकट करते हुए राष्ट्रीय नेतृत्व की अपेक्षाओं पर खरा उतरने की बात कही। विद्युत संकट पर बाबूलाल ने Hemant सरकार पर बोला हमला। राज्य में गहराए बिजली संकट को लेकर बीजेपी विधायक दल के नेता और प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा है कि ये सरकार है या सर्कस। बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया है कि मौजूदा सरकार के कार्यकाल में आम लोग बिजली, पानी और स्वास्थ्य जैसी बुनियादी जरूरतों के लिए तरस रहे हैं। उन्होंने सरकार के रोजगार के वादे पर भी तंज कसा है और कहा है कि वादा रोजगार का था, लेकिन लोगों की रोजी रोटी भी छीन ली जा रही है। बता दें कि बीते काफ़ी दिनों से राजधानी Ranchi सहित आसपास के जिलों के बिजली संकट पर है। बाबूलाल मरांडी ने सिलसिलेवार ट्वीट के जरिए Hemant सरकार पर निशाना साधा है।
साहेबगंज के सचिन का Jharkhand की अंडर 16 क्रिकेट टीम में चयन। साहेबगंज के लाल सचिन कुमार का चयन Jharkhand के अंडर 16 टीम में हुआ है। सचिन विजय मार्चेंट ट्रॉफी खेलने नागपुर रवाना हो गया है। सचिन की इस उपलब्धि पर खेल प्रेमियों और परिजनों में खुशी की लहर है। बता दें, साहेबगंज जिले के शास्त्री नगर निवासी सचिन कुमार का चयन Jharkhand की अंडर 16 टीम में हुआ है। सचिन टीम के साथ विजय मार्चेंट ट्रॉफी खेलने नागपुर रवाना हो गए हैं। शहर के youth cricket club, Netaji club और माही स्पोर्ट जैसी टीमों से जुड़कर खेलते हुए सचिन ने पिछले दिनों धनबाद में जेएससीए की अंतर जिला अंडर 16 टूर्नामेंट में बेहतरीन खेल का प्रदर्शन करते हुए पाँच विकेट झटके थे और 40 रन का योगदान भी टीम के लिए दिया था। Ranchi में पिट गई बिहार पुलिस। Ranchi के कांके इलाके से दहेज मामले में आरोपी को गिरफ्तार करने पहुँची सिवान पुलिस को स्थानीय लोगों ने पीट दिया। मामले की सूचना मिलते ही कांके पुलिस मौके पर पहुंचकर छानबीन में जुट गई है। बता दें, राजधानी के कांके थाना इलाके के मिलत कॉलोनी में सोमवार को दहेज मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार करने पहुँची बिहार के सिवान पुलिस को फजीहत झेलनी पड़ी है। स्थानीय लोगों ने पुलिस की जमकर पिटाई कर दी। दरअसल सिवान पुलिस युवक को उसके घर से कुछ दूर पहले ही सड़क पर देखकर गाड़ी में जबरन बैठाने लगी, जिसका लोगों ने विरोध किया है। Jharkhand के मुख्य सचिव सुप्रीम कोर्ट में तलब, हाई स्कूल शिक्षक मामला। Jharkhand के हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 मामले में सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट केस पर सुनवाई हुई। मामले पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand सरकार को कड़ी फटकार लगाई है और 2 दिसंबर को Jharkhand के मुख्य सचिव को सशरीर उपस्थित होने को कहा है। बता दें, हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा मामला एक बार फिर से सुर्खियों में है। इस मामले में सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट केस पर सुनवाई हुई। मामले पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand सरकार को कड़ी फटकार लगाई है और 2 दिसंबर को Jharkhand के मुख्य सचिव को सशरीर उपस्थित होने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की जानकारी प्रार्थी के अधिवक्ता ललित कुमार ने दी है। 50 कांग्रेस नेताओं का जत्था इंदौर के लिए रवाना। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में Jharkhand कांग्रेस के नेता शामिल हो रहे हैं। इसको लेकर सोमवार को 50 कांग्रेस नेताओं का जत्था इंदौर के लिए रवाना हो गया है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पार्टी के नेताओं ने मीडिया से बात की और कहा है कि कुछ शक्तियां देश को तोड़ने में लगी हुई है, लेकिन हम देश को जोड़ने में लगे हैं। बता दें, मध्य प्रदेश के इंदौर में भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी पद यात्रा कर रहे हैं। उनके समर्थन में और इस यात्रा में उनका साथ देने के लिए Jharkhand कांग्रेस के नेता इंदौर रवाना हो गए हैं। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में 50 कांग्रेस नेताओं का जत्था सोमवार को Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से इंदौर के लिए रवाना हो गए हैं।
नेशनल ग्रेपलिंग कुश्ती प्रतियोगिता में Jharkhand का जलवा। भारतीय कुश्ती संघ और ग्रेपलिंग कमेटी ऑफ इंडिया के संयुक्त प्रयास से 24 से 27 सितंबर के बीच राष्ट्रीय ग्रेपलिंग कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजित उत्तर प्रदेश में आयोजित हुआ। यूपी के नंदिनी नगर में आयोजित इस प्रतियोगिता में Jharkhand ग्रेपलिंग कुश्ती के पहलवानों ने कुल चार पदक जीते हैं। गुमला के आदित्य साहू को 44 किलोग्राम वेट कैटेगरी में कांस्य पदक मिला। वहीं ओवैस अराफात ने बानवे किलोग्राम श्रेणी में कांस्य जीता है। सीनियर महिला वर्ग में रीता सुरेन ने इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता। वहीं कलावती कुमार ने भी रजत जीता है। Ranchi स्टेशन पर इक्यावन बोतल शराब के साथ बिहार का युवक गिरफ्तार। आरपीएफ Ranchi के पोस्ट कमांडर एसके झा के नेतृत्व में उप निरीक्षक सूरज पांडे व अन्य टास्क टीम ने ट्रेन संख्या अठारह एक जीरो पाँच जयनगर एक्सप्रेस में अवैध रूप से ले जा रहे इक्यावन बोतल शराब को जब्त किया है। Ranchi स्टेशन पर जांच के दौरान पाया गया कि एक व्यक्ति कुछ भारी सामग्री के साथ ट्रेन में चढ़ने की कोशिश कर रहा था। संदेह होने पर जैसे ही टीम ने उसे पकड़ने की कोशिश की, वह प्लेटफॉर्म पर सभी पिट्ठू बैग फेंक कर भागना चाहा, लेकिन आरपीएफ ने उसे धर दबोचा। बाद में उसके बैग की जांच की गई तो बैग के अंदर शराब की कुछ बोतलें मिली, जिसकी सूचना जीआरपी Ranchi को दी गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.